नमस्कार, मैं हूं अभय कुमार। आप देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम बिहार समाचार। बिहार समाचार में खबरें बिहार की, बातें बिहार की, देश दुनिया की तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी है। बिहार समाचार में हम खबर लेते हैं सत्ता के गलियारों से, पंचायत के गलियों से और गांव के चौपालों से, जो आपको रखता है अपडेट। तो बिहार समाचार में हम लेकर आए हैं नियोजित शिक्षक, वार्ड सदस्य, राजनीति का तापमान और कैसा रहेगा मौसम का हाल। तो बिहार समाचार में हम पहले चर्चा कर रहे हैं, बारह तारीख को फ्लोर टेस्ट होना है, लेकिन उससे पहले सभी दलों ने अपने अपने विधायकों को नजरबंद कर दिया है। जदयू से लेकर भाजपा हो या राजद, सभी अपनी अपनी ताकत, अपनी अपनी शक्ति दिखाना चाह रहे हैं। जदयू को थोड़ा झटका लगा है क्योंकि जदयू ने अपने सभी विधायकों को मंत्री श्रवण कुमार के घर पे भोज के लिए बुलाया था, जिसमें छह विधायक गायब रहे। और हालांकि राहत की बात यह रही कि भाजपा ने बोध गया अपने विधायकों को बुलाया था, उसमें अंत अंत तक सभी विधायक पहुंच गए। शाम देर शाम तक दो विधायक गायब थे। वहीं आरजेडी ने अपने आवास पे, आरजेडी ने भी आवास में सभी विधायकों को नज़रबंद कर लिया है। उनके अठहत्तर में से अठहत्तर, उनहत्तर में से अठहत्तर विधायक ही पहुंच पाए हैं। तो फ्लोर टेस्ट के पहले पटना के गलियारों के पटने के राजनीतिक हलकों का तापमान गर्म है। और वहीं राजद ने बैठक के बाद बोला खेला होने का दावा किया है। राजद में बैठक विधायक ने कहा कि बैठक के बाद बाहर निकलकर विधायकों ने कहा कि खेला जरूर होगा। वहीं जीतन राम मांझी ने ट्वीट करके कहा है कि जो खेला होना था वह हो गया, अब कोई खेला नहीं होगा। हम आपको बता दें कि जीतन राम मांझी को फ्लोर टेस्ट से पहले मंत्री बनाया जाएगा, है राज्यसभा भेजा जाएगा और उनके बेटे सुमन को गया से चुनाव लड़वाया जाएगा, मतलब टिकट मिलेगा, टिकट पक्का हो गया है। तब मांझी मान गए हैं और मांझी ने साफ ऐलान कर दिया है कि जो खेला होना था वह खेला हो गया है, अब कोई खेला नहीं होगी। और वहीं अनीस अंसारी मामले में, सीतामढ़ी के अनीस अंसारी मामले में जो खुद को पुलिस बताया था और अपने आप को हिंदू बताकर नाबालिग लड़की को लव जिहाद में फंसाया था, होटल में जाकर रेप किया और उसके बाद उसे रेड लाइट एरिया में बेचने का प्रयास भी किया है। वहीं नियोजित शिक्षकों के हवाले से बड़ी खबर यह निकल कर आ रही है कि नियोजित शिक्षकों के तेवर के आगे के के पाठक से लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार या कहिए सरकार के भी तेवर नरम पड़ गए हैं। सीतामढ़ी में के के पाठक ने डायड में विद्यार्थियों से बात करते, प्रशिक्षार्थियों से बात करते हुए कहा है कि नियोजित शिक्षकों की बड़ाई करते हुए कहा है कि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, प्रशिक्षण लिया है। अब नियोजित शिक्षकों को जैसा मुख्यमंत्री ने कहा था कि परीक्षा हल्का होगा, तो हम कौन होते हैं भारी परीक्षा देने के लिए। के के पाठक ने आश्वस्त किया शिक्षकों को कि हम यह परीक्षा राजकर्मी का दर्जा देने के लिए ले रहे हैं, नहीं ना कि किसी को नौकरी से हटाने के लिए ले रहे हैं। वहीं बीपीएससी के चौथे चरण में एक लाख शिक्षकों की नियुक्ति होगी। के के पाठक ने डीएलएड के छात्रों को भरोसा दिया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने कहा है कि चौथे चरण में <clears throat> में भी एक लाख शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इसमें प्राथमिक व मध्य विद्यालय के शिक्षकों के पचास हजार पद होंगे। यह चिंता नहीं करनी चाहिए कि तीसरे चरण में ही सब सीट भर जाएगी, तो चौथे चरण में अवसर कम होंगे। उन्होंने डीएलएड छात्रों को भरोसा दिया, मायूस होने की जरूरत नहीं है। अप्रैल तक डीएलएड की फाइनल परीक्षा ले ली जाएगी, जून तक रिजल्ट निकल जाएगा, उसके बाद चौथे चरण की वैकेंसी आएगी। पाठक डीएलएड के विद्यार्थियों से संवाद कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सबको भरपूर अवसर मिलने जा रहा है। या तो कोई दो दिन पहले तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है और वहीं शिक्षक नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी हो गया है और फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू है। हालांकि कहीं-कहीं से शिकायत मिला कि वेबसाइट अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहा है, खुल नहीं रहा है। इधर पटना के राजनीतिक हलकों की अगर बात करें तो जदयू के भोज में छह विधायक गायब रहने से तरह-तरह के चर्चा के बाजार गर्म है। जहां आरजेडी दावा कर रहा है कि खेला होगा, वहीं तेजस्वी के घर पर रोके आरजेडी रोके गए हैं आरजेडी विधायक और भाजपा के एमएलए में शाम तक गया दो एमएलए नहीं पहुंचे थे। फ्लोर टेस्ट से पहले हलचल है। बिहार में नीतीश सरकार का फ्लोर टेस्ट 12 फरवरी को होना है। शनिवार को सत्ता पक्ष और विपक्ष अपने अपने विधायकों को लामबंद करने में जुटे रहे। रणनीति के तहत जदयू ने फ्लोर टेस्ट से दो दिन पहले अपने सभी विधायकों को भोज के बहाने पटना में बुलाया था, लेकिन वहां पर छह विधायक नहीं आए। हालांकि सभी विधायकों से बात हुई, किसी ने अपने स्वास्थ्य कारणों का हवाला दिया तो कोई बोला मैं अभी राज्य से बाहर हूं। वहीं आरजेडी ने सभी विधायकों को तेजस्वी यादव के घर पर बैठक के लिए बुलाया, वहीं रोक लिया। बैठक के लिए बुलाया विधायकों को और राजद ने और वहीं रोक लिया। फ्लोर टेस्ट तक सभी विधायकों विधायक को वहीं रहना पड़ेगा। विधायकों ने अपने घर से गर्म कपड़े और दवा मंगवा लिया है। तेजस्वी ने के घर पर उनासी में से अठहत्तर विधायक मौजूद हैं। सिर्फ बाहुबली अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी बैठक में शामिल नहीं हुई थी। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने दावा किया है कि 12 फरवरी को बहुत ही रोमांचक खेला होगा। इससे पहले बिहार सरकार के मंत्री श्रवण कुमार के आवास पर जदयू के विधायकों के लिए भोज रखा गया था। Cm Nitish Kumar उसमें शामिल होने आए, लेकिन उस जब Cm Nitish Kumar आए तो उस समय आधे से ज़्यादा विधायक नहीं आए थे, जिसके कारण सिर्फ पाँच मिनट ही वहां रुके, उसके बाद चले गए। बहुत बड़ी खबर आ रही है, भागलपुर, सीतामढ़ी, मुंगेर, वैशाली, कैमूर, गोपालगंज से करीब चार सौ उनतीस बच्चे बीमार पड़ गए हैं। बीमार पड़ने की खबर है। बिहार में फैलेरिया की दवा खाने से सैकड़ों बच्चे बीमार, टैबलेट खाते ही पेट दर्द, उल्टी और सांस लेने में परेशानी हो रही है। अभिभावकों ने किया है हंगामा। बिहार में स्कूली बच्चों को फलेरिया की दवा अल्बेंडाजोल खिलाई जा रही है। इसे खाने के बाद शनिवार शाम तक भागलपुर, सीतामढ़ी, मुंगेर, वैशाली, कैमूर और गोपालगंज में करीब चार सौ उनतीस बच्चे बीमार पड़ गए हैं, जिसके कारण अभिभावकों ने, बच्चों के अभिभावकों ने हंगामा किया है। और वहीं बिहार में आज से मौसम बदलेगी, बढ़ेगा तापमान। बारह से चौदह फरवरी तक बारिश की संभावना है। बारह के बाद ठंड की विदाई हो सकती है। बिहार के अधिकतर जिलों में पछुआ हवा ने पिछले कुछ दिनों से कनकनी बढ़ा रखी है। पिछले दो दिनों से बीस से तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पछुआ हवाएं चल रही हैं। प्रदेश में आ प्रदेश में शनिवार से हवा का रुख बदल गया है और पूर्वा हवा चलने की संभावनाएं हैं। पूर्वा हवा चलने से अधिकतम तापमान और न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक की कमी बढ़ोतरी हो सकती है। और आज से जब हम सुबह में बात कर रहे हैं, हो सकता है दोपहर में तापमान बढ़ जाए। और बहुत बड़ी खबर आ रही है दिल्ली से, अमित शाह सीएए लोकसभा चुनाव से पहले ला लाएंगे। यह अमित शाह, गृह मंत्री अमित शाह का बयान है। यह कानून किसी की नागरिकता नहीं छीनेगा, मुस्लिम समुदाय को उकसाया जा रहा है। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले देश में सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू हो जाएगा। उन्होंने कहा कि सीएए देश, देश का एक्ट है, इसमें <clears throat> इससे हमें कोई यकीनन नोटिफाई करेंगे और यह जो एक्ट लाया गया है यह किसी भी तरह का किसी कोई नागरिकता नहीं छीनेगी, मुस्लिम समुदाय को भड़काया जा रहा है। वहीं राम मंदिर पर बयानबाजी थमने का नाम नहीं ले रहा। अब लोकसभा में भी राम मंदिर पर बयानबाजी शुरू हो गई है। हालांकि इस सप्ताह हाउसफुल चल रहा है राम मंदिर, अयोध्या का राम मंदिर हाउसफुल चल रहा है, लेकिन ओवैसी, असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है क्या मोदी सिर्फ एक मजहब की सरकार है। उन्होंने आरोप लगाया है कि मोदी सरकार सिर्फ एक मजहब की सरकार है। बाबरी मस्जिद जिंदाबाद के नारे लगाए। शाह ने कहा हवन में हड्डी नहीं डालनी चाहिए। संसद के बजट, बजट सेशन के आखिरी दिन शनिवार को राम मंदिर निर्माण के धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा हुई। दोपहर ढाई बजे गृह मंत्री अमित शाह तीन मिनट बोले। उन्होंने कहा गुजरात में कहावत है कि हवन में हड्डी नहीं डालते हैं। हम आपको बता दें कि ओवैसी ने, हैदराबाद के ओवैसी ने सदन में ही बाबरी मस्जिद जिंदाबाद के नारे लगाए थे, जिसके कारण माहौल थोड़ा गर्म हो गया था। वहीं सीतामढ़ी के लव जिहाद का जो एंगल है वह बदल गया है। आरोपी अनीस अंसारी के बारे में बहुत सारा खुलासा हुआ है। अनीस ने खुद को पुलिस वाला बताया था, कहता पिता पूर्व विधायक है, नाबालिग का साजिया नाम से बनवाया था आधार कार्ड। सीतामढ़ी में लव जिहाद मामले में लड़की ने अपने एफआईआर में कई खुलासे किए हैं। लड़की ने बताया कि अनीस उससे कहा था कि उसके पिता पूर्व विधायक है, वह एक पुलिस वाला है। अनीस ने होटल में रुकने के लिए लड़, लड़की का साजिया नाम से फर्जी आधार कार्ड बनवाया था। और एक चीज है, सम्राट चौधरी थमने का नाम नहीं ले रहे। गठबंधन के दसवें दिन सम्राट चौधरी ने अपना कमिटमेंट दोहराया है कि बिहार में भाजपा अकेले चुनाव लड़ेगी। 2025 का चुनाव डिप्टी सीएम के बयान के मायने बहुत मायने रखते हैं। बिहार में एक दिन भाजपा अपने दम पर सरकार बनाएगी, यह कमिटमेंट है सम्राट चौधरी का। पार्टी का लक्ष्य अपने बलबूते पर सत्ता में आना है। जंगल राज वालों को सत्ता से हटाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार को फिर से सीएम स्वीकार किया है। यह बहुत बड़ा बयान माना जा रहा है राजनीतिक हलकों में कि क्या जदयू और भाजपा के भी गठबंधन ज्यादा दोस्ती ज्यादा दिन तक नहीं टिकेगी, क्योंकि सम्राट चौधरी सिर्फ गठबंधन बनने के दसवें दिन भी अपना कमिटमेंट को दोहराया है और उन्होंने ऐलान कर दिया कि बिहार में भाजपा अकेले दम पर सरकार बनाएगी। और इधर खबर आ रही है, अजीत लोढ़ा आपको याद होगा, खाकी द बिहार चैप्टर के रियल हीरो आईजी अमित लोढ़ा को हाई कोर्ट से नहीं मिली है राहत। अजीत आईजी लोढ़ा पर भ्रष्टाचार के मामले में एसवीयू छह माह में चार्जशीट देगी। एसयू के एसवीयू के एफआईआर में कई आरोप हैं। लोढ़ा पर आरोप है कि उन्होंने मगध रेंज के आईजी रहते हुए Friday story teller L L P व अन्य के साथ साठगांठ कर अकूत चल अचल संपत्ति अर्जित की है, जो उनकी आय के वैध स्रोत से कहीं अधिक है। तो अमित लोढ़ा पर भी यह आरोप लगाया गया है। वहीं लैंड फॉर जॉब मामले में दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में राबड़ी, मीसा और हेमा की पेशी हुई। अगली सुनवाई 28 को होगा। राबड़ी, मीसा, हेमा को अंतरिम अंतरिम जमानत बॉन्ड भरा गया है और उन्हें फिर से शामिल होना है। पूछताछ अट्ठाईस को फिर से उनकी पेशी होगी, जो अगली सुनवाई होने वाली है। और वहीं कृषि मेले में स्कूली छात्रों ने फसल चक्र को समझा और ड्रोन से खाद व कीटनाशी का छिड़काव सीखा है। वहीं बीपीएससी से चयन चयनित अधिकारियों को चार चरणों में दी जाएगी ट्रेनिंग। बिपार्ड में बारह से इंडक्शन प्रोग्राम है। वहीं नीतीश कुमार ने सामाजिक न्याय से विश्वासघात किया है, वाम दलों का आरोप है। और पाकिस्तान में जो चुनाव हुआ है उस पर अभी तक विवाद गहरा गया है। नवाज शरीफ बगैर बिलावल भुट्टो के सरकार बनाना चाहते हैं और बिलावल का विकल्प चुन रहे हैं। वहीं इमरान खान की पीटीआई ने कहा है कि यह चुनाव में धांधली हुई है और उन्हें जानबूझकर हराया गया है। और इधर चेन्नई से दो गिरफ्तार है, पटना में छापेमारी हुई है। J S S P C J J S S C paper leak परीक्षा संचालित कराने वाली एजेंसी और कर्मचारियों से भी पूछताछ किया जा रहा है। वहीं राज्य भर के विद्यालयों में गेस्ट फैकल्टी की नियुक्ति की जांच शुरू हो गई है। शिक्षा विभाग ने सभी विश्वविद्यालयों से नियुक्ति रिपोर्ट मांगे हैं। पूछा है नियुक्ति राज्यपाल सचिवालय के निर्देश के अनुरूप हुआ है कि नहीं हुआ है। और इधर मौनी अमावस्या को लेकर कौलेश्वर त्रिवेणी संगम तट, कालीघाट, लवकुश घाट और बेलवा घाट पर डेढ़ लाख से अधिक श्रद्धालुओं ने डुबकी लगाई है। वाल्मीकि नगर से यह खबर आ रही है। वहीं खगौल से बड़ी सूचना आ रही है कि प्रॉपर्टी डीलर प्रॉपर्टी डीलर को बदमाशों ने गोलियों से भून डाला है और उनकी मौत हो गई है। तो दोस्तों, यह थी वो तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी था। इसी तरह से खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।